कर्नाटक में बीएस येदियुरप्पा के मुख्यमंत्री पद के शपथ को रोकने के लिए कांग्रेस सुप्रीम कोर्ट पहुँची। कोर्ट में आधी रात के बाद करीब साढ़े तीन घंटे चली बहस के बाद येदियुरप्पा को राहत मिली, जिसके बाद वे आज सुबह CM पद के लिए शपथ लेकर सत्ता के सिंहासन पर काबिज हो गए हैं। लेकिन 24 घंटे के अंदर उन्हें अपने समर्थन विधायकों की लिस्ट कोर्ट को देनी है। BJP के लिए 112 विधायकों की लिस्ट सौंपना आसान नहीं है। ऐसे में येदियुरप्पा को बहुमत साबित करना एक बड़ी चुनौती है। बता दें कि कर्नाटक विधानसभा चुनाव की 222 सीटों पर आए नतीजों में BJP को 104 सीटें मिली हैं, जो कि बहुमत से आठ विधायक कम है। कांग्रेस को 78 और जेडीएस को सैंतीस, बसपा को एक और अन्य को दो सीटें मिली हैं। ऐसे में BJP भले ही सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी हो, लेकिन बहुमत से वो दूर है, जबकि कांग्रेस और जेडीएस ने नतीजे आने के बाद हाथ मिला लिया है। BJP ने जहाँ सबसे बड़ी पार्टी होने के चलते सरकार बनाने का दावा पेश किया थी, वहीं जेडीएस और कांग्रेस ने गठबंधन करके विधायकों की पर्याप्त संख्या होने का हवाला देकर सरकार बनाने का दावा पेश किया। इसके बाद बुधवार की शाम कर्नाटक के राज्यपाल वजुभाई वाला ने BJP को सरकार बनाने का न्योता भेजा और येदियुरप्पा को 15 दिन में बहुमत साबित करने का समय दिया। येदियुरप्पा ने गुरुवार सुबह नौ बजे तय वक्त पर मुख्यमंत्री पद का शपथ लिया। राज्यपाल के BJP को सरकार बनाने के न्योता देने के बाद येदियुरप्पा के शपथ ग्रहण को रोकने के लिए कांग्रेस बुधवार को रात में ही सुप्रीम कोर्ट पहुँच गई। कोर्ट में करीब साढ़े तीन घंटे बहस चली। इसके बाद कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने कर्नाटक भाजपा को कुछ देर के लिए ही सही लेकिन बड़ी राहत दी है और येदियुरप्पा की शपथ पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। हालाँकि कोर्ट ने येदियुरप्पा की राह में एक बड़ा रोड़ा जरूर अटका दिया। सुप्रीम कोर्ट ने BJP से राज्यपाल को दिए गए समर्थन पत्र की मांग की है। मामले में अब शुक्रवार की सुबह दस दशमलव तीन शून्य बजे दोबारा सुनवाई होगी। ऐसे में येदियुरप्पा को अपने 112 विधायकों की लिस्ट सौंपनी है, जबकि उनके पास 104 विधायक ही हैं। ऐसे में आठ विधायकों का समर्थन हासिल करना अपने आप में एक टेढ़ी खीर है। BJP शुक्रवार को सुबह दस दशमलव तीन शून्य बजे अपने 112 विधायकों की लिस्ट नहीं सौंपती है, तो ऐसी हालत में येदियुरप्पा के सामने मुश्किल खड़ी हो सकती है। BJP बहुमत के लिए जरूरी विधायकों की संख्या को पूरा करने में अगर दो अन्य विधायक और एक बसपा विधायक का समर्थन हासिल कर लेती है तो उसकी संख्या 107 ही पहुंचती है। इसके बाद भी बहुमत के लिए पाँच विधायकों की जरूरत पड़ेगी, जिसे पूरा करना आसान नहीं है।